इससे पहले मॉड्यूल्स में हम क्वांटिटेटिव Research Designs और फिर क्वालिटेटिव Research Designs पे बात कर चुके। अब इसी कंटिन्यूएशन में जो तीसरा सेट ऑफ Research Designs है जिस पे हम बात करेंगे वो है mix method research designs. Mixed method research design से मुराद अमूमन ये ली जाती है कि जिसमें क्वालिटेटिव रिसर्च और क्वांटिटेटिव रिसर्च दोनों को एक साथ इस्तेमाल किया जाता हो मुख्तलिफ़ पैटर्न्स में। तो हम इसके डिज़ाइंस पे बात करेंगे। इसमें उनमें सबसे पहला रिसर्च डिज़ाइन जिस पे हम गुफ्तगू करेंगे वो कन्वर्जेंट Mixed Methods हैं। कन्वर्जेंट के लफ्ज़ को जहन में रखिए तो बेसिकली ये क्या है कि आप क्वांटिटेटिव Research Designs और क्वालिटेटिव Research Designs दोनों को साइमल्टेनियसली इस्तेमाल करें। देखिए, जब मैं कहता हूँ कि हम क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों इस्तेमाल करेंगे तो दोनों इस्तेमाल करने के बहुत लिमिटेड से एवेन्यूज़ हैं। मिसाल के तौर पे मैं क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों इकट्ठे शुरू कर दूं किसी रिसर्च में, या पहले क्वांटिटेटिव करके फिर क्वालिटेटिव कर लूं, पहले क्वालिटेटिव करूं और उसके बाद सेकंड पार्ट में क्वांटिटेटिव कर लूं। सो यही चंद एक पैटर्न बनेंगे ना जिसमें आप इन दोनों का इस्तेमाल इकट्ठा कर सकते हैं। इन सूरतों में सबसे पहली सूरत ये कि जब आप क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों इस्तेमाल करें, दोनों डाटा कलेक्शंस इस्तेमाल करें या दोनों डिज़ाइंस दोनों के यूज़ करें और उनको साइमल्टेनियसली शुरू कर लें, यानी मैं रिसर्च के आगाज़ से ही क्वालिटेटिव अलहदा करता जाऊं, क्वांटिटेटिव अलहदा करता जाऊं, मेरा रिसर्च क्वेश्चंस वही होंगे लेकिन उन पे क्वालिटेटिव डाटा भी लूँगा, क्वांटिटेटिव डाटा भी लूँगा और दोनों का काम साइमल्टेनियस शुरू कर दूँगा और फिर एंड पे उसका इस्तेमाल इकट्ठे करूँगा। तो ऐसी सूरत हाल में जब मैं इस तरह काम करता हूँ तो मैं कहता हूँ कि मैंने कन्वर्जेंट मिक्स मेथड डिज़ाइन इस्तेमाल किया। इसका पहला स्टेप यानी पहली स्टेज तो फिर यही हो गई कि रिसर्च के आगाज़ से ही क्वांटिटेटिव डाटा और क्वालिटेटिव डाटा दोनों मैं इकट्ठे इस्तेमाल करना शुरू कर दूंगा। इससे ये होगा कि क्योंकि मेरा पीछे फ्रेमवर्क बना हुआ है, रिसर्च क्वेश्चंस बने हुए हैं, उनमें से हर क्वेश्चन पे मैं क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन भी और क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन भी प्रोबेबली इकट्ठी करना शुरू हो गया हूँ। सो मुझे इससे कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से इंफॉर्मेशन मिलना शुरू हो जाती है। क्वालिटेटिव डाटा और जो क्वांटिटेटिव डाटा मैं इकट्ठा कर रहा हूँ उनकी एक दूसरे में डिपेंडेंस नहीं है, एक दूसरे के साथ कोई सीक्वेंस नहीं है कि एक आएगा तो दूसरा आना शुरू होगा, दोनों साइमल्टेनियसली कलेक्ट होना शुरू हो गए। इससे मेरे पास जो डाटा कलेक्ट होगा वो रिच होगा।
वो बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव होगा और मुझे एक ही क्वेश्चन पे दोनों सोर्सेज से मुख्तलिफ़ तरह की इंफॉर्मेशन मिलेगी जो एक दूसरे को सप्लीमेंट या एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट भी कर रही होगी। सो, इस ये वाला इसका पहला स्टेप है जी इसकी असम्पशन। इस डिज़ाइन में दूसरी बात यह है कि दोनों तरह से आए हुए डाटे का एनालिसिस मैं अलहदा अलहदा करता हूँ। क्वांटिटेटिव डाटा जो कलेक्ट करता हूँ उसका एनालिसिस क्वांटिटेटिव मेथड से हो जाता है, जो क्वालिटेटिव डाटा लेता हूँ उसका एनालिसिस क्वालिटेटिव मेथड से कर लेता हूँ। मिसाल के तौर पे क्वालिटेटिव डाटा जो मैं लूँगा उसके अंदर से मैं थीम्स जो हैं उनको सिंथेसाइज करके थीम्स निकालूंगा, उनके सब थीम्स निकालूंगा, उनको मैं फिर पैटर्न्स को आइडेंटिफाई करूँगा, उसका थीमेटिक एनालिसिस कर सकता हूँ मैं। जो भी तरीके हमने पीछे क्वालिटेटिव में पढ़े वो तमाम इसके एनालिसिस में इस्तेमाल हो जाएंगे। अगर क्वांटिटेटिव डाटा आया तो उसका एनालिसिस बिल्कुल उसी तरह से जैसे आप मीन्स यानी डिस्क्रिप्टिव एनालिसिस या इन्फ्रेंशियल एनालिसिस जो हम स्टैटिस्टिकल तरीक़ों से करते हैं, आप उसका एनालिसिस उसी तरीके से करेंगे। सो आपने दो एनालिसिस, दो तरह के एनालिसिस साइमल्टेनियसली रन कर लिए। तीसरा इस डिज़ाइन का फीचर जो है वो ये होगा कि आप उन दोनों तरह से आए हुए डाटा को जो कि दो इंडिपेंडेंट तरीक़ों से एनालाइज किया गया है उनको एक दूसरे के साथ सिंक करेंगे, एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट करेंगे उस एनालिसिस को। यानी जो क्वांटिटेटिव डाटा से जो इन्फॉर्मेशन मिली, आपका क्वालिटेटिव एनालिसिस जो है क्या उसको सप्लीमेंट करता है, उसकी सपोर्ट करता है, उससे कॉन्ट्राडिक्ट करता है। इस पैटर्न को मैं कंपेयर करके अपने एनालिसिस को एक दूसरे के साथ, दोनों एनालिसिस की फाइंडिंग्स को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना चाहूँगा और फिर उसको कनेक्ट करने के बाद उसमें कन्वर्जेंस लाना चाहता हूँ। कन्वर्जेंस से मुराद ये है कि दोनों की फाइंडिंग्स एक एक सिंगल पॉइंट पे कहाँ इकट्ठी होती हैं। दोनों की फाइंडिंग्स को मैं एक्सप्लेन करना चाहूँ एक दूसरे के साथ मिला के, तो उनका कंक्लूजन क्या ड्रॉ कर सकता हूँ। सो मैं एक कन्वर्जेंट सिंथेसिस करता हूँ कि अगर उनमें फ़र्क भी आ रहा था या उनमें सिमिलैरिटीज़ आ रही थी तो उनको अगर मैं दोनों तरह के एनालिसिस को इकट्ठा रख के पढ़ूँ तो मैं किस कंक्लूजन पे पहुँच सकता हूँ जो कि उन दोनों एनालिसिस से सपोर्ट किया हुआ कंक्लूजन होना चाहिए। सो इस तरीके से मैं उन फाइंडिंग्स का इस्तेमाल करके उनको एक जगह ले आता हूँ।